Hello Class 4th, Today we will start new chapter Roman Numerals Roman Numerals, start करने से पहले हम लोग जानेंगे कि Numerals होते क्या है तो Numbers को Represent करने के लिए हम कुछ Symbols यूज़ करते हैं, कुछ Sign यूज़ करते हैं यानि कि हम Numbers को कैसे लिखते हैं, उनको बोलते है Numerals तो Numerals, हिंदू Arabic Numerals, जो हम लोग Counting आपने सीखी हुई है 1, 2, 3, 4, आपको बता है कि हम उन Counting को किस तरीके से लिखते हैं उनके लिए ही कुछ Roman Numerals, यानि उन Sign को Roman स्टाइल में कैसे लिखते हैं उनके लिए भी कुछ Symbols होते हैं और Roman Numerals के लिए कुछ 7 Basic Symbols होते हैं तो आज हम देखेंगे कि जो Roman Numerals हैं, यानि कि Roman Numerals हम लिखते हैं उनके corresponding हम Hindu Arabic System में उनको किस तरीके से लिखते हैं तो ये जो 7 Symbols हैं, देखेंगे Hindu Arabic Numerals में हम 1 को लिखते हैं like this और Roman Numerals में उसको हम लिखते हैं I 5 के लिए हम लिखते हैं Roman Numerals में V 10 के लिए हम यूज करते हैं X 50 के लिए हम यूज करते हैं L 100 के लिए हम यूज करते हैं C 500 के लिए जो हम सिंबल यूज़ करते हैं that is D and 1000 के लिए हम यूज़ करते हैं M ओके तो कोई भी बड़े से बड़ा रोमा न्यूमरल अगर आप लिखेंगे तो उसके लिए हम यह बेसिक सिंबल्स ही यूज़ करते हैं जैसे कि आपको पता है कि हमारे हिंदू-अरेविक में total जो डिज़ेट्स होती है वो कितनी होती है 10 0 जो डिज़ेट्स है डिज़ेट्स वो कॉन को से होती है 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो हमारे जो बेसिक डिज़ेट्स होती है जिनके लिए हम बड़े सी बड़ा कोई भी नंबर अगर हमें फॉर्म करना है तो हम इन्ही टेजेट्स को यूज करके हम कोई भी नंबर लिखते हैं तो सेल रोमन यूमरल के लिए जो बेसिक जो नूमरल होते हैं वो होते हैं I, B, X, L, C, D, M ओके, क्लियर? लेकिन रोमन यूमरल को फॉर्म करने के लिए रोमन यूमरल को लिखने के लिए कुछ बेसिक रूल्स होते हैं हम लोग इस क्लास में पढ़ेंगे four basic rules जिनसे हम ये रोमन यूमरल को फॉर्म करते हैं ओके, तो basic rules to form roman numerals तो rule number one rule number one क्या है? कि repetition of any number repetition of any numeral means addition कोई भी numeral जो है वो अगर repeat हो रहा है तो उसका मतलब क्या है? कि वो add हो रहा है तो first rule is repetition of numeral means addition एक्जाम्पल से देखें देखें हम roman numeral में one के लिए उस करते है I, one is equals to I और two के लिए I, I यानि की one plus one equals to two three के हिए I, I, I I, I, I means one plus one plus one equals to three okay? इसी तरी के से X is equals to ten X, X equals to ten plus ten equals to twenty say, X, X, X equals to ten plus ten plus ten equals to thirty clear? तो इस तरीके से कोई भी रोवन numeral अगर repeat हो रहा है तो इसका मतलब क्या है? कि वो add हो रहा है लेकिन इसमें भी कुछ cautions है, कुछ साथानिया है जिसका आमें ध्यान देने की जरूरत है वो क्या है? तो हम cautions भी साथी साथ clear करते हैं क्या साथानिया हमें रखनी हैं? तो कुछ roman numeral ऐसे हैं जो repeat होते हैं लेकिन कुछ roman numerals ऐसे भी हैं जो repeat नहीं हो सकते हैं तो कौन-कौन से numeral है जो repeat हो सकते हैं? Only I, X, C, N, M can be repeated Only I, X, C, N, M can be repeated यानि की 4 हमारे जो roman numeral है वो repeat हो सकते हैं और total हमारे roman numeral कितने थे? 7 यानि की 3 roman numerals जो है वो repeat नहीं हो सकते हैं तो कौन-कौन से है वो? V वी, अब आए हो क्या है? V, L, L and D cannot be repeated लेकिन ऐसा क्यूं है? ये roman numeral repeat क्यूं नहीं हो सकते हैं? आपके mind में ये question जरूर आ रहा होगा येस, तो देखे वी, वी हम जिसके लिए उस करते हैं? 5 के लिए, वी इस इक्वल्स तू 5 और रहा हम वी को repeat करते हैं यानि की हम अगर लिखते हैं वी वी तो वी और वी यानि की 5 प्लस 5 लेकिन 5 प्लस 5 इक्वल्स तू 10 जिसके लिए हमारे पास already एक symbol है यानि की X तो इसको हमें repeat करने की जग होए थी नहीं है सेट आप जो L है L हम यूज करते हैं 50 और अगर आप L और L लिखते हैं तो उसके लिए हमारे पास already 100 जो आएगा उसके लिए हमारे पास symbol है C same जो आपका next है D यानि की 500 के लिए जो हम use करते हैं D तो आप उसे भी repeat करेंगे उसके पास उसके लिए की हमारे पास जो symbol है वो and given है तो हमें उसकी ज़रूरत नहीं होती है ओके तो ये था rule number 1 और आगे के rules यानि की rule number 3, 2, 3, 4 हम करेंगे next class में okay? तिल दें बाइबाइ